सुरूची ने प्रवचन सुनसुन के प्रतिग्या ले ली थी कि अब वो कोई भी पाप नहीं करेगी सबसे अच्छे से बात करेगी किसी के साथ बुरा नहीं करेगी बहु ये मच्छर तेरे गाल पे कब से बैठा है अरे काट लिया तो गाल गुलाब की तरह लाल कर देगा बैठे रहने दो माजी उसे आराम करना होगा उस दे मेरे गाल को अपना घर समझ लिया है तो मैं उसे बेघर क्यों करूँ अरे ग्यान की बारिश बाद में करना अपने गाल का मच्छर हटा ले मलेरिया हो गया तो तुझे आराम करना पड़ेगा माजी डेंग्यू मलेरिया तो सांसारिक बिमारिया है हमें इनसे उपर ही तो उठना है न अरे बेटा इनसे आदमी उपर ही उठ जाता है क्या हुआ काट लिया अरे मैंने तो कहा ही था मार देना था उसको नहीं नहीं माजी उसे भूजन करना था मैंने उसे पोशन दिया है मुझसे पुणिया का काम हुआ है अरे उड़ रहा है टुंटुना के ताली बचा के मार दे वरना फिर काट खाएगा नहीं नहीं माजी जी भात्या करना पाप है मैंने एक बार वाटसप पे एक उपदेश पढ़ा था मच्छर आपको काटे ये उसका जुनून है उसके बाद आप खुजाओ ये आपका सुकून है लेकिन कभी मच्छर को मारना मत क्योंकि उसकी रगों में आपका ही खून है अरा तु और तेरा वाटसप का ज्यान भगवान बचाए सुरुची की ये पुणिया करने की आदत से कई बार सुरुची का नुकसान होता लेकिन फिर भी वो पाप से दूर रहती सुरुची मेरे सर में जुएं हो गई है निकाल दोगी कोई आपको अपने घर से निकाले आपको अच्छा लगेगा क्या अरे लेकिन परिशान करती हैं जुएं दिन बड़ सर खुजाता रहता हूँ देखो इसी बहाने तुम्हारे सर की चमपी हो जाती है तुम्हें तो जुओं को थैंक्यू कहना चाहिए तबी बाहर से ससूर जी के आवाज आती है बहु बहु अभी आई बाबु जी बेटा सुनो ये देखो चाए में न मक्खी तैर रही है दूसरी चाए ले आओ जाओ ला दूंगी पर मक्खी मत अठाइगा आरे क्यों बेटा मक्खी चाए का सेवन कर रही है अच्छा थोड़ी ना लगेगा आप बीच में अडंगा डाल देंगी तो आपको अच्छा लगेगा क्या अगर कोई आपकी चाए छीन ले अरे पर निकालूंगा नहीं तो मक्खी मर जाएगी बेटा नहीं नहीं बाबु जी आप उसे पीने दीजिए पी करोड जाएगी लेकिन बाबु जी मक्खी के साथ ही चाए पी जाते हैं ये क्या क्या बाबु जी अरे मक्खी सिर्फ चाए ही क्यों पिए आज सुबर मैंने मिठाए भी खाई है पेट में ही है वो पेट में चाए भी पीती रहेगी और मिठाय भी खाती रहेगी सुरुची को समझ में नहीं आता कि वो बाओ जी के इस कार नामे पर क्या जवाब दे वो सास के पास जाती है सास के हाथ में एक खटमल मारने की दवाई है माजी आपके हाथ में ये क्या है अर बेटा तू तो बी ये पढ़ी है इतना तो पढ़ने में आया ही होगा कि ये खटमल की दवाई है माजी अप क्यों मार रही है खटमल मत मारिये माजी आप अपनी नींद के लिए खटमलो को हमेशा के लिए सुला देना चाती है अरे अब चुप भी हो जाव देवी, पुरानी दवाई है, एक्सपायर हो गई है, फेकने जा रही हूँ, नहीं मार रही हूँ खटमल, और वैसे भी खटमल से ज्यादा तो तुने हमारी नींद हराम कर रखी है अगले दिन सास घर से निकलने से पहले दई शक्कर खा रही है, और जल्दी जल्दी में हाथ नहीं दोती, बहुँ स्कूटी निकालती है, और सास ताला लगाती है, ताला लगाते वक्त, शक्कर के दाने ताले पे रह जाते हैं, और दोनों सास बहु हर बड़ी में घर से बाहर निकल जाती है, अच्छा हुआ के तेरी स्कूटी में सेल्फ स्टार्ट है, वानना तू तो बोलती कि मैं किक नहीं मारूंगी, किक मार दी तो पाप लगेगा, मा जी, इस तरह मजाग करना भी पाप होता है, दोनों सास बहु बैंक पहुँचती है, अभी लांच टाइम है, बाद में आना, अरे भाई सहाब, सुन तो लो, करवाना क्या है, अरे जनम तारिक बदलवानी है, कैसे बदलेगी, अब किसी और तारिक को पैदा हो जाओ, यही चिटकला, आप अपने मैनेजर को भी सुना पाओगे न, वो भी हस ले थोड़ा, अभी बुलाती हूँ, अरे रुक्ये रुक्ये, ये फॉर्म बरिये और आधार काड दीजिए, अरे रामरे, आधार काड तो भूली ही गई, उसके बिना तो नहीं होगा, अरे पहुजा, घर से जल्दी से मेरा बटवा उठाला, उसमें मेरे सारे काड रखे है, जाजा जल्दी ले करा, वन्ना बै जाना है ना, जी मा जी, अभी गई और अभी आई, आरे रुक्ये, चाबी तो ले कर जा घर की, बहु जल्दी से घर पहुजती है, लेकिन घर पहुजते ही देखती है कि ताले पे बहुत सारी चींटिया है, जो मा के ताला लगाते वक्त हाज से ताले पे शक्कर छूट जा जाने की करणा गई थी, चींटिया हट जाओ, मुझे आधार कार निकालना है, बहु चींटियों को हटाती नहीं है, उनसे मिननते करने लगती है, सुनो हट जाओगी तो और भी शक्कर के दाने खिलाओंगी, अभी सास का काम बहुत जरूरी है, मेरी बात सुन लो, मान लो, मैंने तुमको हटाया तो पाप हो जाएगा, चीटिया कैसे सुरूची की बाते सुनती जब घर में ही उसकी कोई नहीं सुनता था, शाम हो जाती है, पर चीटिया हटती नहीं है, तब ही सास वहाँ आटो से आ जाती है, अरा कहा रह गई तू, बैंक भी बंद हो गया, माजी ताले पे चीटि, सास पूरा माजरा समझ जाती है और बहु से कहती है, एक बात बता, सोच के देख, अगर मुझे खून की बोटल चड़ानी पड़ी, और उस पर चीटि बैठी हो, तो बोटल से चीटियों को हटा के मुझे बचाएगी, या चीटियों को वहीं बैठा रहन देगी, माजी ऐसा होगा ही नहीं, अर चीटियों को तो मीठा पसंद होता है, खून की बोटल पे तो मच्छर आएगा, क्यूंकि खून तो मच्छर पीता है, सास सर पकड़ कर बैठ जाती है, और रोने लगती है, तबी ससूर जी और सुरूची का पती भी वहाँ जाता है, अरे रो क्यों रही हो, रहने तो जी, तुमको बताया तो तुम भी रोने लगोगी अपनी किस्पत पर, अगले दिन सास अपनी बड़ी बेहन के यहाँ चली जाती है, पती अपना काम कर रहा होता है, और सुरूची उसकी पास जाकर कहती है, ये जुए खतम करने की दवाई मैं मालिश कर देती हूँ, अरे लेकिन तुमको पाप नहीं लगेगा, अपनों की खुशी के लिए अगर छोटे मोटे पाप करने पड़े, तो वो पाप अच्छे हैं जी,